कुछ दिन पहले कर्मयोगी पोर्टल पर मैंने एक वीडियो बनाया था, जो कर्मयोगी प्लेटफॉर्म है, उसमें ट्रेनिंग के रिगार्डिंग एक वीडियो बनाया था सभी ऑफिशियल्स के लिए। डाक विभाग में जितने भी कर्मचारी कार्य करते हैं, उन सभी के लिए एक कर्मयोगी पोर्टल के बारे में वीडियो बनाया था। और वो वीडियो दोस्तों, जो पॉइंट्स मिलते हैं कर्मयोगी ट्रेनिंग करने के, वो पॉइंट्स को हमने डिस्कस किया था और उस पॉइंट्स को बोलते हैं Karma points. तो Karma points के बेनिफिट्स भी हमने डिस्कस किया था उस वीडियो में, और क्या करने पर, क्या एक्टिविटीज़ करने पर Karma points दिए जाएंगे, कितने Karma points दिए जाएंगे और उसके क्या बेनिफिट्स होंगे एम्प्लॉय को, तो वो सब हमने एक वीडियो में देखा था। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप देख सकते हैं अगर नहीं देखा होगा तो। और दोस्तों उसी के रिगार्डिंग एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देनी है। देखिए सत्ताईस तीन दो हज़ार चौबीस को ये सर्कुलर इशू हुआ और सारे चीफ पीएमजी को ये सर्कुलर सर्कुलेट हो चुका है और जितने भी ट्रेनिंग सेंटर्स हैं सबके पास भी ये सर्कुलर सर्कुलेट हो चुका है। सब्जेक्ट में अगर आप देखेंगे तो regarding important update new courses on three new criminal laws on iGOT Karmayogi portal. तो एक Important Update है कर्मयोगी डिवीजन से, मिशन कर्मयोगी डिवीजन का ये लेटर है डाक विभाग का। आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, new courses on three new criminal laws on iGOT Karmayogi portal. तो ये कोर्स क्या है, किस बारे में है, इसको देखेंगे। एक Important Update है सभी ऑफिशियल्स के लिए। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी है। देखिए सेकंड पॉइंट में अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा, the parliament has recently passed three new criminal laws, the Bharatiya Nyaya Sanhita 2023, the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita and the Bharatiya Sakshya Adhiniyam 2023। तो इन कानूनों के बारे में जानकारी के लिए कर्मयोगी पोर्टल पर सभी को ट्रेनिंग करना है। आप यहाँ देख सकते हैं तीसरे नंबर में, the iGOT Karmayogi platform has just rolled out three new courses dedicated to providing a fundamental understanding of key laws and illustrating their practical applications. तीन जो कानून है ये रोल आउट हो चुका है कर्मयोगी पोर्टल पे। जैसे ही आप लॉग इन करेंगे तो उसमें सबसे पहले ये जो तीन कानून है इसके बारे में ट्रेनिंग करने के लिए वहाँ आ जाएगा, तो उसको उस पर क्लिक करके आगे बढ़ के आप ट्रेनिंग उसका कंप्लीट कर सकते हैं। और चूंकि दोस्तों फोर्थ पॉइंट में अगर आप देखेंगे तो 1 जुलाई 2024 से ये तीनों कानून इफेक्टिव हो जाएंगे, लागू हो जाएंगे। तो इसलिए ये ट्रेनिंग करना सभी कर्मचारियों के लिए आवश्यक है, इसके बारे में जानना, क्योंकि इसके पहले जो था, जो आईपीसी सेक्शन हम पढ़ते थे तो उसको रिप्लेस किया गया है इस कानून से। तो ये एक नए कानून के बारे में सभी को जानना जरूरी है, इसलिए ये अपडेट आया है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की तरफ से कि जल्द से जल्द जो कर्मयोगी पोर्टल पे अपना ट्रेनिंग करें और इसके बारे में विस्तृत जानकारी लें ताकि सभी को ये जानकारी हो सके। और फिफ्थ पॉइंट में अगर आप देखेंगे तो accordingly circles are directed to ensure that all the group A and B officers complete the aforementioned courses pertaining to criminal laws on the iGOT Karmayogi platform at the earliest opportunity. तो सिर्फ कर्मचारियों के लिए ही नहीं, जो ग्रुप ए और ग्रुप बी के ऑफिसर्स हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिशियल जो अधिकारी हैं, उनको भी ये ट्रेनिंग कंप्लीट करनी है ताकि इस नए कानून के बारे में जानकारी हो सके। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी, और जिसके बारे में मैंने दोस्तों शुरुआत में आपको बताया, Karma points के बारे में हमने डिस्कस किया था पिछले वीडियो में। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से उसको अभी देख सकते हैं ताकि उसके बारे में आपको पता चले। आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट के साथ।